नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashish Shukla और आप देख रहे हैं Deep Knowledge. क्वेश्चन ये है कि जब हम लोग सोशल गैदरिंग में होते हैं जहाँ पर ढेर सारे लोग होते हैं, तो वहाँ पर अकेला महसूस करते हैं, तो friends कैसे बनाया जाए, इसके बारे में कोई आपके एक्सपीरियंस है? मेरा एक्सपीरियंस तो नहीं है। <laughs> मेरे बहुत फ्रेंड नहीं है, मेरे बहुत कम friends हैं। मेरे friends में कौन कौन आता है? अनिल आते हैं, रिम्पी आती हैं, अमन आते हैं, सिमरन, नंदिनी, यही लोग हैं। और ये लोग कैसे बने friends, ये मैं आपको बता सकता हूँ। फ्रेंडशिप के तरीके, एक तो ये कि आप ज़बरदस्ती फ्रेंडशिप ना करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर आप फ्रेंडशिप के थ्रू कुछ चाहते हैं किसी से, अपना अकेलापन भी दूर करना चाहते हैं, तो वो आपकी फ्रेंडशिप की जो रिलेशनशिप है जो भी, उसको डाइल्यूट कर देगा। उसमें एक दूसरे को आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे आप यूज़ हो रहे हैं या तो यूज़ कर रहे हैं। क्योंकि फ्रेंडशिप में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि आप जिस समय खुश हैं और जिस समय दे सकते हैं तो उस समय तो हम देते ही रहते हैं, लेकिन जिस समय हम नहीं दे सकते कोई चीज़, उस समय वो फ्रेंडशिप जो होती है हमारी, वो दुश्मनी बन जाती है। होता है ना अक्सर? नहीं, नॉर्मली दोस्त हैं, फिर बाद में हमारा दोस्त किसी के साथ चला गया तो उस पार्टी में गया, मुझे नहीं बुलाया, तो फिर वो दोस्ती दुश्मनी बन जाती है। बट सचमुच की जो फ्रेंडशिप होती है, जिसको फ्रेंडशिप बोलना भी नहीं चाहिए, नाम दे देने से ख़राब हो जाता है, वो तभी होती है जब हम किसी से भी, जिससे भी हम दोस्ती कर रहे हैं, उससे हम बदले में कुछ नहीं चाहते। जब तक हैं तब तक शेयरिंग कर रहे हैं, जब नहीं है तब अकेलेपन का मज़ा ले रहे हैं। तो अगर आपको अच्छा फ्रेंड बनना है किसी का, या किसी अच्छे आदमी को अपना फ्रेंड बनाना है, तो you have to first learn to enjoy your aloneness. ये बड़ा अजीब लगेगा, हम लोग अकेलेपन को ही दूर करने के लिए फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, और हम लोग फिर बाद में ये भी बोल रहे हैं कि अकेला रहना सीखोगे तो ही तुम्हारे friends बनेंगे। friends नहीं बनेंगे आपके, लेकिन जब आप अकेला रहना सीखोगे, अपने अकेलेपन के साथ रहोगे, उससे भागोगे नहीं, तो आपको अपने मन की उलझनें मालूम पड़ेंगी, जिसकी वजह से आपके आसपास के लोग आपसे दूर भाग रहे हैं। आमतौर पे ह्यूमंस का नेचर, बल्कि सभी लाइव स्पीसीज जो है, जो भी जीती जागती चीज़ें, वो सब भीड़ में रहती हैं, इकट्ठा होकर रहती हैं अपने आप को। हम सोशल एनिमल कहे जाते हैं। जैसे एलिफेंट साथ में घूमते हैं, ऐसे ही इंसान साथ में रहते हैं, लेकिन हम लोग फिर भी मज़ा नहीं, एंजॉय नहीं करते साथ एक दूसरे का। वो इसीलिए because हम जब साथ में रहते हैं ना, तो हम अपने अपने अंदर की जो उलझनें होती हैं वही शेयर करते हैं। शुरू शुरू में तो अच्छा लगता है जब तक एक दूसरे से कुछ मिल रहा है, लेकिन जब जो मिलना था वो मिल गया, उसके बाद फिर परेशानी हो जाती है। तो आपको अपने आप से ये देखना होगा कि जब भी किसी के साथ बैठे हैं या किसी के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं तो अपनी उलझनें तो नहीं शेयर कर रहे हैं उसके साथ। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये उल्टी बात लगेगी, because हम लोग फ्रेंडशिप में यही सोचते हैं कि अपने दोस्तों से अपने मन की बात कर लें, उसके साथ इनफॉर्मली बात कर सकें, जैसे गाली गलौज के साथ बात कर सकें। बट गहरी दोस्ती जो कि आपको नरिश कर पाएगी, आपको ऑनेस्टी के साथ आपके बारे में बता पाएगी और आपके साथ खड़ी रहेगी, वो आती है जब आप किसी को यूज़ नहीं करते और अपनी स्टेट ऑफ माइंड को समझते हैं। जहाँ तक रही सोशल गैदरिंग की बात, मेरा तो आपको ये कहना है कि जाइए ही मत, because वहाँ पर केवल सुपरफिशियलिटी चलती रहती है। वहाँ पे मैं गया था 2-3 बार, मैं कॉलेज की पार्टी में गया था बहुत साल पहले, MBBS की पार्टी थी, एक ही बार गया उसके बाद से। और उसमें भी बड़ी ख़ास चीज़ होती है, पता नहीं आप लोग अगर जाना हो तो जाके देख के आइए, ग्रुप्स होते हैं सोशल पार्टीज़ में, सोशल गैदरिंग्स में भी अलग अलग स्ट्राटा के ग्रुप्स होते हैं। इंटेलिजेंट लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं, सो कॉल्ड पैसे वाले लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं, बेचारे जो गरीब महसूस करते हैं अपने आप को वो एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं, <laughs> जो अपने आप को इंट्रोवर्ट समझते हैं वो एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ इंडिया, पाकिस्तान और अलग अलग टाइप के ग्रुप बन जाते हैं, हिंदू, मारवाड़ी और सिख और मराठी, ऐसे ही छोटे छोटे ग्रुप्स में भी हो जाता है। तो आप अपने आप को किसका पार्ट बोलेंगे? मजबूरन किसी न किसी के साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में आप अपना केवल टाइम वेस्ट कर रहे हैं। मैंने देखा था वहाँ पे गैदरिंग में, अभी भी जो मेरे स्कूल्स के और कॉलेजेस की जो ग्रुप्स हैं उसमें मैं ग्रुप में किसी ने डाल दिया है, बट मैं कभी कुछ बात ही नहीं करता हूँ। ये सोशल गैदरिंग में बात थोड़ी करना होता है, किसी के साथ कनेक्ट थोड़ी करना होता है। हमारी माइंड की जो गहरे में जाकर के सोच पाने की एबिलिटी है, उसके साथ अगर कनेक्ट कर लेंगे तो हमें अपने गहराई के लेवल के लोग जो हमारे साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं वो अपने आप मिलना शुरू हो जाएंगे। आप जितनी गहराई में रहेंगे उतने ही गहरे लोग आपको मिलेंगे, और अगर नहीं मिलते हैं तो शुक्र मनाइए कि आप बचे हुए हैं। अकेलेपन को कैसे डील करें, कहते हैं ना, अगर आप इंतज़ार कर सकते हैं तो सही चीज़ें होती हैं। बेसब्र ना हो, ये दूसरी क्वालिटी है। एक तो अपने आप को समझें, दूसरा बेसब्र ना हो। सबसे अच्छा दोस्त पता है मेरा सबसे अच्छा दोस्त कौन है? मतलब कहावत है लेकिन फिर भी सही में सबसे अच्छा दोस्त है।
कौन बगल में खड़े हैं? इसी टेबल पे मेरे पास करीब 10-15 दोस्त खड़े हैं। <laughs> नहीं, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ। कृष्णमूर्ति, ओशो या पीजे सहर, ये लोगों के साथ आप लाइव बात कर सकते हैं, इनके साथ अपनी कम्युनिकेशन डेवलप कर सकते हैं। फिर इन्हीं के जैसे लोग आपको मिलेंगे। मैं कृष्णमूर्ति को जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो शक्ति जी मुझे मिले, और मुझे फिर उन्हीं से बात किया तो अंकल मिले, आईएएस ऑफिसर जो हैं महाजन जी हमको मिले। मैं आज इमेजिन नहीं कर सकता हूँ कि किसी आईएएस ऑफिसर के पास जाकर के मिलूँ, बट महाजन जी या शक्ति जी उस टाइप के लोग हैं जैसे मैं हूँ। वहीं पर एक दिन मैं गया था एक आईएएस ऑफिसर से मिलने के लिए कि उनसे बात कर लूँगा, उनसे दोस्ती हो जाएगी, हम लोग यहाँ पर कुछ स्कूल्स मिल जाएंगे, गवर्नमेंट स्कूल्स, और वहाँ पर हम लोग अपने कुछ प्रोग्राम कर लेंगे। कुछ भी मटीरियलाइज नहीं हुआ। उल्टा वो जो आईएएस ऑफिसर थे वो मुझे और घूस देने के चक्कर में पड़े थे कि कुछ पैसा कमा लेंगे, तुम भी कमा लेना, हम भी कमा लेंगे। वो तब होता है जब आप किसी की पोजीशन को यूज़ करना चाहते हैं। हमारे मन में कहीं ना कहीं था ना, उसकी पोजीशन को यूज़ करके हम लोग स्कूल्स पालें। बट यहाँ पर अंकल के साथ वो भी आईएएस ऑफिसर, मैं मेरा लेकिन आईएएस था ही नहीं कहीं पर। तो आप एक तो ये देखिए कि जिसके साथ भी आप जुड़ना चाहते हैं, क्या आपका थॉट प्रोसेस, आपकी कंडीशनिंग, क्योंकि जो ग्रुप्स बनते हैं वो सब कंडीशनिंग्स होती हैं। आपको भी लिवाइस पसंद है, मुझे भी लिवाइस पसंद है, तो हम दोनों दोस्त बन गए। आपको भी बुक्स पढ़ना पसंद है, मुझे भी बुक्स पढ़ना पसंद है, तो हम लोग की दोस्ती हो गई। तो क्या आपकी कंडीशनिंग उस आदमी के साथ मैच करती है? तीसरी चीज़ ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप सचमुच में अच्छे लोगों से दोस्ती करना चाहते हैं तो जो दोस्त आपके जा रहे हैं उनको बाय करिए। कल मैं रिम्पी से बात कर रहा था, ये तो खैर दोस्ती की बात चल रही है, बट दोस्ती आगे चल के अगर दो लोग ऑपोजिट सेक्स में दोस्ती होती तो शादी हो जाती है। तो मैं उनसे बोला था कि इंडिया में शादी करना बहुत आसान है, डिवोर्स बड़ा मुश्किल है, है कि नहीं? उल्टा होना चाहिए, शादी बहुत मुश्किल से होनी चाहिए। गवर्नमेंट को 10 पेपर वर्क मिलना चाहिए, आपको प्रूव करना चाहिए गवर्नमेंट को, डीएम को, एसडीएम को, सबको प्रूव करना चाहिए कि आप शादी के लायक हैं, परमिशन लेनी चाहिए, तब जाकर के। जैसे आपको कहीं बाहर फॉरेन कंट्री में जाना हो तो वीज़ा लेने के लिए आपका बड़ा मेहनत करना पड़ता है, आपके पास बैंक अकाउंट में पैसे होने चाहिए वहाँ जाए। ऐसे ही आपकी शादी होने में मुश्किल होनी चाहिए, डिवोर्स होने में कुछ नहीं होना चाहिए, जस्ट साइन करके ख़त्म होना चाहिए, ख़त्म हो जाए। क्यों? Because मैं भी देख रहा था एक भाई साहब का बेचारे का अभी डिवोर्स हो रहा है, बहुत ही परेशान है। मेरा दोस्त है, दोस्त क्या, मैं जान पहचान हमारी, और बोलता है मैं क्या करूं, but his wife never wants to stay with him now. जब दो लोग नहीं एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, चाहे हस्बैंड वाइफ हों चाहे friends हों, तो उसमें अपने मन में वो पॉइजन मत लाइए कि ये बेवफा है, ये अच्छा लड़का आदमी नहीं है, इसकी दोस्ती तोड़ रहा है, ऐसा ऐसा मत करिए। जो जाता है इसका मतलब कहीं ना कहीं या तो वो मेच्योर हो रहा है या तो आप मेच्योर हो रहे हैं, दोनों की कंडीशनिंग बदल रही है।
इसमें तो अगर आप ये कर सके ना तो आप जल्दी ही आगे के लेवल पे पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट लेवल पे जो आपके friends बन सकते हैं वो आपको मिलेंगे। तो don't try to make friends, try to know yourself and don't try to use anybody, and then you will find some good people जो आपसे कनेक्टेड रहेंगे। दोस्तों, ज़नोगा बेसिक course में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये एक ऑनलाइन प्रोग्राम है जहां पर आप हमारे जो बेसिक course के ज़नोगा के हिंदी वीडियोस आपको मिलेंगे और आपके जो सवाल हमारे पास आएंगे उसको हम लोग वीडियोस में बना बना करके आपको फ्यूचर में डालते जाते हैं। इसके ज़रिए आप अपने आप को पूरी तरह से समझ सकते हैं, अपने माइंड को पूरी तरह से समझ सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी को पूरी तरह से समझ सकते हैं। अगर आप कहीं पर भी किसी भी प्रैक्टिस में हैं और आप स्टक हैं तो वो क्लियर कर सकते हैं इस course के ज़रिए। तो you are most welcome to join Zenuga basic course. Sexuality को लेकर के हमने अभी बहुत ही रिसेंटली स्टार्ट किया है एक course जिसका नाम है spiritual मास्टरबेशन। इसमें आप अपनी सेक्सुअलिटी को, अपने बच्चों की सेक्सुअलिटी को, अपने आसपास की जो भी रिलेशनशिप की इश्यूज हैं उसको पूरी तरह से डिटेल में समझने के लिए ये course है। और आप इसको ज्वाइन करके अपने इस पूरे ब्रह्मचर्य के प्रोसेस को समझ सकते हैं कि किस तरह से एक आदमी सेक्सुअलिटी के ज़रिए होते हुए ब्रह्मचर्य में जाकर के उसके बियॉन्ड जा सकता है। तो you are most welcome to join it. पता है, बिजनेस में बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो हमको बहुत आसानी से अगर कोई बता दे तो हमारे रिस्क बहुत कम हो जाते हैं। कहा जाता है कि हमको कोई बताने वाला नहीं है। इवन एमबीए में भी इतनी कॉम्प्लेक्स और जार्गन करके बताते हैं कि एक बच्चा जब बिजनेस एमबीए करके आता है तो उसको क्लियर नहीं होता बिजनेस कैसे करते हैं। तो आप WBX join करके, world class business execution course join करके अगले एक साल तक आपको हमारे ढेर सारे बिजनेस के वीडियोस बनेंगे जो कि हम बहुत नटशेल में खोज खोज के निकाल के ले आते हैं। दुनिया की जो बेस्ट इनसाइट्स है, बेस्ट बिजनेस बुक्स हैं, उसमें से निकाल के लाते हैं, आपको शेयर करते हैं। तो you are most welcome to join business basic course या WBX। Thank you.